हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू लाइफ मोटिवेशनल में। आज हम आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं, जो हमें विश्वास, धैर्य और आत्मबल का महत्व सिखाती है। यह कहानी एक आम इंसान के जीवन से प्रेरित है, जो यीशु मसीह की शिक्षाओं से अपनी जिंदगी में बदलाव लाने की कोशिश करता है। इस कहानी का मुख्य पात्र अजय है, जो कई मुश्किलों से घिरा हुआ है, लेकिन अपनी जिद और विश्वास से जीवन की नई राह ढूंता है। लेकिन हर बार वह थोड़े अंकों से चूक जाता। इस असफलता के चलते उसके परिवार वाले भी चिंतित रहने लगे और उसे लेकर समाज में तरह तरह की बातें होने लगी। और वह सोचने लगा कि शायद उसके सपने कभी पूरे नहीं होंगे। इन सब कठनाईों से घिरा अजय दिन बदिन निराश होता गया। उसने कई बार हार मानने का सोचा लेकिन अंदर कही न कहीं उसे लगता था कि शायद कोई रास्ता है जिससे वा बाहर आ सकता है। फिर भी उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए। उसकी रातों की मींद गायब हो गई और वह अंदर ही अंदर खुद को कमजोर और टूपता हुआ महसूस करने लगा। अजय के इस टूपते हुए होसले को देखकर उसके एक दोस्त ने उसे चरचाने का सुझाव दिया। उसके दोस्त ने कहा, तू एक बार मेरे साथ चरच चल, वहाँ पर एक समूह में हम लोग मिलकर बातें करते हैं और यीशु मसीह की शिक्षाओं के बारे में जानते हैं, शायद तुझे भी कुछ सुकून मिलेगा। पहले तो अजय को ये सुझाव अजीब लगा, क्योंकि वह धार्मिक नहीं था। उसने सोचा कि ये उसके किसी काम का नहीं होगा, पर जब दोस्त ने जोर देकर उसे समझाया, तो उसने एक बार जाकर देखने का निरने लिया। उन्होंने बताया कि कैसे ये शुने जीवन की हर कठिनाई का सामना किया और लोगों को प्रीम, करुना और धैर्य का पार्ट पढ़ाया। वह कहानी थी उस समय की, जब ये शु को उनके अनुयाईयों और समाज ने गलत समझा था, लेकिन उन्होंने अपने लक्ष से कभी मूह नहीं मोड़ा। उन्होंने बताया कि ईशु ने कहा था, यदि तुम्हारे पास विश्वास है, तो तुम किसी भी परवत को हिला सकते हो। अजय को यह बात बहुत गहराई से समझ में आई, उसने महसूस किया कि वह बार-बार असफल हो रहा है, लेकिन उसके अंदर विश्वास की कमी है, अगर वह खुद पर और अपनी काबिलियत पर विश्वास करना शुरू कर दे, तो शायद चीजें बहतर हो सकती हैं। अजय ने उस दिन ठान लिया कि वह अपने विश्वास को मजबूत बनाएगा और हर स्थिति में धहरे रखेगा। उसके बाद अजय ने अपने जीवन में छोटे-छोटे बदलाव लाना शुरू किया। उसने अपने ऐसा फलताओं को एक सबक की तरह लेना शुरू किया। उसने अपनी आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए भी छोटे-छोटे प्रयास किये। उसने कुछ पार्ट-टाइम काम शुरू किये जिससे उसे थोड़ा आर्थिक सहारा मिला। अजय ने ईशु-मजी की शिक्षा के अनुसार अपने रिष्टों में भी बदलाव लाना शुरू किया। उसने अपने परिवार और दोस्तों के साथ अपने संबन्धों को सुधारने का प्रयास किया। उसने दूसरों के प्रती अपने दिल में एक करुणा और प्रेम की भावना को बढ़ावा दिया वह अब अपने दोस्तों से मिलने में जिजगता नहीं था बलकि उनके साथ अपने अनुभव और विचार साजा करता था उसकी सकारात्मक सोच ने उसे एक नए आत्मबल से भर दिया और उसके रिष्टे भी बेहतर होने लगे धीरे धीरे अजय के जीवन में बदला आवाने लगे एक दिन उसने अपने जीवन की सबसे महत्वपूर्ण परीक्षा में सफलता हसल की इस सफलता ने उसके परिवार और दोस्तों के दिल में उसके प्रती सम्मान और गर्व की भावना भर दी अब लोग उसकी तारीफ करने लगे और उसकी महनत को सराहने लगे अजये ने अपने अनुभवों को अपने आसपास के लोगों के साथ साजह करना शुरू किया उसने चर्च के समूह में वापस जाकर अपने बदलाव की कहानी सुनाई और बताया कि कैसे यिशु मसीह की शिक्षाओं ने उसे एक नई दिशा दिखाई उसकी इस कहानी ने कई अन्य लोगों को प्रेरिद किया जो खुद भी संघर्ष कर रहे थे अजय की यह कहानी हमें सिखाती है कि जीवन में चाहे कितनी भी कठिनाईयां आएं अगर हमारे पास विश्वास, धैर्य और करुना है तो हम किसी भी बाधा को पार कर सकते हैं अगर आप भी अपने जीवन में नई उम्मीद और सकारात्मक तालाना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़े रहें हमें आशा है कि इस कहानी से आपको प्रेर्णा मिली होगी हम जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए अपना खयाल रखें और हमेशा मुस्कुराते रहें